हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika में। दोस्तों, मैं हूं रुपेश यादव और इस वीडियो में हम लोग घातांक और करनी के एक ऐसे टाइप के क्वेश्चन को देखेंगे जो किसी भी कॉम्पिटेटिव exam के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चाहे तो आप बात करें रेलवे के किसी भी exam का या फिर एसएससी या फिर बिहार एसएससी, यहाँ से क्वेश्चन आपका नियमित रूप से पूछा जा रहा है। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्लास को। सबसे पहले तो हम आपको क्वेश्चंस दिखा देते हैं कि जो क्वेश्चंस आज हम लोग करने वाले हैं, या पहला क्वेश्चन है, इसके अलावा दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरीके का क्वेश्चंस आज हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यह आपका टाइप, बहुत ही ज़्यादा एग्जामिनेशन में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसा कि हमने आपको बताया कि सारे कॉम्पिटेटिव exam में यहाँ से क्वेश्चन आपका नियमित रूप से पूछा जाता है। इसके अलावा प्ले स्टोर से Maths Vatika एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप हमारे साथ पेड बैच में भी जुड़ सकते हैं। वहाँ पे आपको तीन सौ पचास रुपये में कंप्लीट मैथमेटिक्स और 350 में कंप्लीट रीजनिंग कराया जाएगा। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे। बोला गया यहाँ पे रूट अंडर आठ माइनस दो रूट पंद्रह का मान क्या होगा, यानी हमें इस क्वेश्चन में क्या करना है कि इस पूरे व्यंजक का वर्गमूल करना है। क्योंकि हमें एक बात अच्छी तरह से पता है कि किसी भी संख्या के ऊपर अगर रूट लगा होता है तो हम लोग उसका करते हैं वर्गमूल। जैसे अगर आपसे यह पूछा जाए कि रूट सोलह का वैल्यू क्या होगा, मतलब हम लोगों से क्या पूछा गया है, सोलह का वर्गमूल क्या होगा, और सोलह का वर्गमूल कितना हो जाएगा, सोलह का वर्गमूल हो जाएगा चार। तो उसी प्रकार से यहाँ पे रूट लगा हुआ है किसके ऊपर, आठ माइनस दो रूट पंद्रह के ऊपर। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि हम लोगों को वर्गमूल निकालना है आठ माइनस दो रूट पंद्रह का, यानी इस पूरे व्यंजक का आठ माइनस दो रूट पंद्रह, यानी इस पूरे व्यंजक के ऊपर रूट लगा हुआ है, तो हमें इस पूरे व्यंजक का वर्गमूल निकालना है। अब ध्यान से समझिएगा कि इस प्रकार के व्यंजक का वर्गमूल हम लोग कैसे निकालते हैं। पहली चीज कि सबसे पहले तो हम लोग यह देखेंगे कि इस व्यंजक का वर्गमूल निकलेगा कि नहीं निकलेगा। यह बात कहाँ से पता चलेगा, तो हम देखेंगे कि छोटका रूट के बाहर में दो है कि नहीं। अगर छोटका रूट के बाहर में दो है, इसका मतलब इस व्यंजक का वर्गमूल निकलेगा, और अगर छोटका रूट के बाहर में दो नहीं है, इसका मतलब इस व्यंजक का वर्गमूल नहीं निकलेगा। तो यहाँ पे देखिए छोटका रूट के बाहर में दो है, that means कि इस व्यंजक का वर्गमूल निकलेगा। अब निकलेगा तो कैसे निकलेगा, तो ध्यान से सुनिएगा, तरीका क्या होगा। अपने मन से दो ऐसा संख्या चुनना है जिसको गुना करने पर पंद्रह और जोड़ने पर आठ आ जाए। ध्यान से समझिएगा, गुना करने पर रूट के भीतर वाला और जोड़ने पर बाहर वाला, ऐसा दो संख्या अपने मन से चुनिए जिसको गुना करने पर पंद्रह जोड़ने पर आठ, तो ऐसा संख्या है पाँच और तीन। बड़ का संख्या को पहले और छोटका संख्या को बाद में लिखना है, ठीक है। पाँच और तीन आठ और पाँच तिया पंद्रह। अब आगे देखिए, वर्गमूल निकाले हैं इसलिए दोनों के ऊपर आपको क्या करना है, दोनों के ऊपर रूट लगाना है। और अगर इसके बीच में माइनस है तो यहाँ भी बीच में माइनस होगा, और अगर इसके बीच में प्लस था तो इसके बीच में भी क्या होगा, प्लस होगा। तो इस व्यंजक का वर्गमूल यही होगा रूट पाँच माइनस रूट तीन। तरीका समझ में आ चुका है। आइए सेम मेथड को हम लोग अगले क्वेश्चन के ऊपर अप्लाई करते हैं। यहाँ पे देखिएगा दूसरा क्वेश्चन क्या है, हमें इस क्वेश्चन में वर्गमूल निकालना है किसका, रूट अंडर पाँच प्लस दो रूट छः का। पहली चीज हम क्या देखेंगे कि क्या छोटका रूट के बाहर में दो है? हाँ सर, छोटका रूट के बाहर में दो है। इसका मतलब यह हुआ कि इसका वर्गमूल निकलेगा। अब निकलेगा तो कैसे निकलेगा, तो अपने मन से दो ऐसा संख्या चुनना है जिसको गुना करने पर छः और जोड़ने पर पाँच आ जाए। तो ऐसा संख्या है तीन और दो, बड़ का संख्या को पहले छोटका संख्या को बाद में, और चूंकि वर्गमूल निकाले है इसलिए दोनों के ऊपर रूट रहेगा। इसके बीच में प्लस है तो प्लस दीजिए, अगर माइनस होता तो माइनस देते। यही आपका इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, यही आपका इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसका वर्गमूल इतना है, आप चाहे तो इसका वर्ग करके देख सकते हैं, इसका जो वैल्यू होगा वही इसके बराबर आ जाएगा। जैसे 16 का वर्गमूल कितना है, चार, तो हम चार का वर्ग करेंगे तो फिर से कितना हो जाएगा, 16। उसी प्रकार से इसका वर्गमूल इतना है, अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं तो इसका स्क्वायर करके देखिएगा, यह वैल्यू इसके बराबर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और बेहतर लेवल क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है बारह प्लस छः रूट तीन का वर्गमूल क्या होगा। वर्गमूल निकालना है इस यहाँ पे बारह प्लस छः रूट तीन का। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब कि क्वेश्चन आपका है रूट अंडर बारह प्लस छः रूट तीन। वर्गमूल का मतलब रूट अंडर। जैसे हमसे पूछा जाए कि छत्तीस का वर्गमूल क्या होगा, that means कि हमें रूट छत्तीस का वैल्यू निकालना है। उनचास का वर्गमूल क्या होगा, that means कि हमें रूट उनचास का मान निकालना है। तो उसी तरीके से पूछा गया है इसका वर्गमूल क्या होगा, इसका मतलब कि रूट अंडर इसका वैल्यू पूछा गया है। अब हमने आपको यहाँ पे क्या बताया था कि इस प्रकार के व्यंजक का वर्गमूल तभी निकलता है जब छोटका रूट के बाहर में दो रहे। यहाँ पे छोटका रूट के बाहर में क्या है, छः है। तो ऐसा हम करते हैं, इसको दो के फॉर्म में तोड़िए आप, बारह प्लस छः के लिए क्या लिख सकते हैं हम, दो गुने तीन। इसको क्या करना है, हमेशा दो के रूप में तोड़ना है। जैसे चार तो दो गुने दो, आठ तो दो गुने चार, ठीक है। तो छः है तो दो गुने तीन, और इसके अलावा रूट तीन पहले से है तो इसको अपने स्थान पे रहने दीजिए। हमेशा ध्यान रखिएगा कि हमें छोटका रूट के बाहर में दो चाहिए होगा। अब आगे देखिए, बारह प्लस दो को आप यहाँ पे रहने दीजिए, बाकी जो भी वैल्यू है उसको रूट के भीतर ले जाइए। तो अगर तीन को रूट के भीतर ले जाएंगे तो कोई भी संख्या जब रूट के भीतर जाता है तो स्क्वायर होके जाता है। तो तीन रूट के भीतर जाएगा तो नौ और पहले से तीन है तो कितना हो जाएगा यह आपका, यह आपका वैल्यू सत्ताईस हो जाएगा, जो इसको देख के आपका पता लग जाना चाहिए। ठीक है, यानी हमें इसी व्यंजक का क्या करना है, हमें इसी व्यंजक का वर्गमूल करना है। आप इस पार्ट को यहाँ पे देखिए फिर से छः रूट तीन है ना, यहाँ पे हमें क्या चाहिए, दो चाहिए, तो छः के लिए क्या लिखेंगे, दो गुने तीन। और क्या तीन के लिए हम रूट नौ लिख सकते हैं? हाँ सर लिखा जा सकता है। दो गुने तीन, तीन का मतलब रूट नौ, रूट नौ का वैल्यू तो तीन ही होता है। और इंटू पहले से क्या है, पहले से आपका रूट तीन है, रहने दीजिए, दो को बाहर आने दीजिए, दोनों रूट वाले वैल्यू को गुना करिए, नौ तिया कितना हो जाएगा, सत्ताईस, यानी इसके बदले में हम क्या लिख सकते हैं, दो रूट सत्ताईस लिख सकते हैं। तो डायरेक्टली इस वैल्यू को देख करके आप ना दो के फॉर्म में इसको तोड़ लीजिएगा। सबसे पहले बारह को अपने जगह पर रहने दीजिए, छः के लिए क्या लिखेंगे, दो गुना तीन, तीन को रूट के भीतर ले जाएंगे, पहले से एक तीन है, तीन रूट के भीतर जाएगा तो नौ, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि क्वेश्चन हमारे सामने यही है। ठीक है, यही आपका क्वेश्चन है, इसी का वैल्यू आपको निकालना है। अब आइए, जिस फॉर्म में क्वेश्चन आपका आ चुका है, इसे यहाँ से हम लोग आसानी से अपना आंसर निकाल सकते हैं। हमें दो ऐसा संख्या चुनना है जिसको गुना करने पर 27 और जोड़ने पर 12 आ जाए। जैसे ही छोटका रूट के बाहर में दो आया, फिर हम लोग उस मेथड को अप्लाई कर सकते हैं। तो गुना करने पर 27, जोड़ने पर 12, तो ऐसा वैल्यू है 9 और 3, बड़ी वैल्यू को पहले, छोटी वैल्यू को बाद में, और बीच में प्लस है तो प्लस, और वर्गमूल निकाले हैं तो दोनों के ऊपर क्या होगा, दोनों के ऊपर रूट रहेगा। अब रूट नौ का मान निकल रहा है तो निकाल लीजिए, रूट नौ का वैल्यू क्या होगा, तीन, तो तीन प्लस रूट तीन, यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। यानी विकल्प बी जो है वह आपका यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए, तीन प्लस रूट पाँच का वर्गमूल क्या होगा। इस बार क्वेश्चन क्या है हमारा, तीन प्लस रूट पाँच। अब गौर से देखिएगा, तीन प्लस रूट पाँच, इसका हमें क्या निकालना है, वर्गमूल, यानी कि रूट अंडर इतना का वैल्यू हम लोगों से पूछा गया है। ठीक है, रूट हम बाद में निकाल लगा लेंगे। हमसे क्या पूछा गया है, तीन प्लस रूट पाँच का वर्गमूल, यानी कि रूट अंडर तीन प्लस रूट पाँच का। अच्छा, एक चीज़ हमें अच्छी तरह से पता है कि ऐसे व्यंजक का वर्गमूल कब निकलेगा, जब यहाँ पे दो रहेगा। तो यहाँ पे तो दो है नहीं, तो हम यहाँ पे दो लाने के लिए दो से गुना किए, तो इसको बैलेंस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, दो से भाग करना पड़ेगा। यानी यहाँ जो क्वेश्चन है उसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं। हमें छोटका रूट के बाहर में दो चाहिए, नहीं था तो हम दो से गुना किए और इसको बैलेंस करने के लिए दो से भाग किए, दो से दो कट जाएगा, यानी कि यह वैल्यू फिर से इसके बराबर होगा। मतलब इस दोनों वैल्यू में कोई अंतर नहीं है, हम चाहे तो इस तरह से लिख सकते हैं। और इस तरीके से क्यों लिखे हैं, क्योंकि हमें छोटका रूट के बाहर में दो चाहिए। अब देखिए बट्टा में दो है तो भिन्न का जोड़ होगा तो तीन दूना कितना हो जाएगा, छः, और प्लस दो रूट पाँच भिन्न का जोड़ करेंगे तब तो वैल्यू यही आएगा ना, इसके एलसीएम दो हो जाएगा, और इसके बट्टा में कुछ नहीं तो इससे सीधे इसमें गुना तो तीन दूना छः प्लस दो रूट पाँच, और बट्टा में जो एलसीएम है सो, यानी कि इसके बदले में हम इतना लिख सकते हैं और इसके बदले में इतना, और इसी का निकालना था वर्गमूल, यानी कि रूट अंडर इतना का मान। ठीक है, हमें क्या करना था, रूट अंडर इसी का वैल्यू निकालना था। अब आगे देखिए रूट किसके ऊपर है, देखिएगा जरा सा, इस बार जो रूट है दोनों के ऊपर है, ऊपर वाले वैल्यू के ऊपर भी और नीचे वाले के ऊपर भी। तो नीचे वाला का तो वर्गमूल नहीं निकलेगा, तो नीचे वाले को आप वैसे ही रहने दीजिए, यह हो जाएगा आपका रूट दो। नीचे वाला का तो वर्गमूल नहीं निकलेगा, दो का तो नहीं निकलेगा, तो इसको वैसे ही रहने दीजिए। ऊपर वाले पार्ट का वर्गमूल निकाल सकते हैं क्योंकि छोटका रूट के बाहर में दो है। अब क्या करना है, अपने मन से दो ऐसा संख्या चुनना है जिसको गुना करने पर पाँच और जोड़ने पर छः। ध्यान रखिएगा, गुना करने पर यह वैल्यू, जोड़ने पर यह वैल्यू, तो ऐसा संख्या क्या होगा, पाँच और एक। ऐसा संख्या है पाँच और एक, बड़ी संख्या को पहले छोटी संख्या को बाद में। वर्गमूल किए हैं तो दोनों के ऊपर रूट लगेगा, बीच में प्लस है तो प्लस, इसका वर्गमूल यही होगा। हमेशा देखिए गुना करने पर पाँच और जोड़ने पे छः, गुना करने पर रूट के भीतर वाला और जोड़ने पर यहाँ वाला वैल्यू, तो इसके लिए पाँच और एक ही तो लेंगे ना, पाँच गुने एक पाँच और पाँच प्लस एक कितना छः। यही अगर इस तरीके से रहता पाँच प्लस दो रूट छः होता, यानी कि यहाँ पे छः होता, तब हम क्या करते, गुना करने पर छः और जोड़ने पर पाँच, तो ऐसा संख्या तीन और दो होता, तो रूट तीन प्लस रूट दो आता। लेकिन यहाँ पाँच है यहाँ छः है, तो फिर हमें क्या लेना पड़ेगा, पाँच और एक। अब आगे, यह जो रूट दो है वह किसके बट्टा में है, दोनों के बट्टा में, तो दोनों में रूट दो से भाग करिए, रूट पाँच बट्टा रूट दो, यानी कि इसके लिए हम लिख सकते हैं रूट अंडर पाँच बट्टा दो और प्लस उसी तरीके से रूट एक बट्टा रूट दो, इसके लिए क्या लिख सकते हैं, रूट अंडर एक बट्टा दो लिख सकते हैं। तो रूट अंडर पाँच बट्टा दो प्लस रूट अंडर एक बट्टा दो, विकल्प डी जो है वह आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे क्या है, इस तरह का क्वेश्चन अभी बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। रूट अंडर अट्ठाईस माइनस छः रूट तीन बराबर इतना वैल्यू दे रखा है, हम इसका वर्गमूल निकालते हैं। देखिए अट्ठाईस को अपने जगह पर रहने दीजिए, माइनस छः के लिए क्या लिख सकते हैं आप, छः के लिए दो गुने तीन, तो यहाँ पे किसको रखना है, दो को रखना है, और तीन कहाँ चला जाएगा, रूट के भीतर, तो तीन रूट के भीतर जाएगा तो नौ, और पहले से तीन है तो नौ तिया कितना हो जाएगा, सत्ताईस। इस पार्ट को बहुत ही ध्यान से आप समझिएगा, ठीक है। इसी का हमें क्या करना था, इसी का वर्गमूल करना था, यहाँ दो नहीं था तो दो के फॉर्म में इसको तोड़ लिए। बाकी इधर वैल्यू क्या है, रूट थ्री इंटू ए और माइनस कितना, माइनस का बी। अब आगे देखिए, क्या आप इसका वर्गमूल निकाल सकते हैं? हाँ सर बिल्कुल निकाल सकते हैं, क्योंकि छोटका रूट के बाहर में दो है। कैसे निकलेगा, अपने मन से दो ऐसा संख्या चुनना है जिसको गुना करने पर 27 जोड़ने पर 28, तो ऐसा संख्या क्या होगा, 27 और 1। तो बड़ी संख्या पहले लिखेंगे और छोटी संख्या बाद में। 27 में 1 से गुना करेंगे 27 और 27 और 1 28। चूंकि वर्गमूल निकाले इसलिए दोनों के ऊपर क्या लगाएंगे, दोनों के ऊपर रूट लगाएंगे। यहाँ पे माइनस है तो माइनस रहेगा, बराबर इधर वैल्यू क्या है आपका, रूट थ्री ए माइनस का कितना, माइनस का बी है। आगे देखिए 27 के लिए क्या लिख सकते हैं, नौ गुने तीन, तो नौ का वर्गमूल कितना, तीन, तो तीन रूट तीन। सत्ताईस के लिए तीन रूट तीन लिखा जा सकता है ना, नौ गुने तीन, नौ का वर्गमूल क्या होगा, तीन, तीन रूट तीन। माइनस यहाँ पे देखिए एक को एक रहने दीजिए, बराबर रूट थ्री गुने ए को क्या हम ए रूट तीन लिख सकते हैं? असल लिखा जा सकता है ए गुना रूट तीन या रूट तीन गुना ए, दोनों का वैल्यू तो सेम ही होगा। माइनस कितना, माइनस बी। अच्छा इस फॉर्म में क्यों लिखे हैं, इससे कंपेयर करने में सुविधा होगी। देखिए अब एल एच एस और आर एच एस को कंपेरिजन करिए, इतना बराबर इतना वैल्यू आया। देखिएगा यहाँ पे क्या है, रूट तीन के स्थान पर यहाँ भी रूट तीन है। यहाँ पे देखिएगा ए है, ए के स्थान पर क्या है तीन, इसका मतलब ए का वैल्यू आपका हो जाएगा तीन, ठीक है। तीन गुना रूट तीन, यहाँ ए गुना रूट तीन, तो यहाँ भी रूट तीन है, यहाँ भी रूट तीन है। ए के स्थान पर इसका वैल्यू क्या है, तीन है। आगे देखिए माइनस के स्थान पर माइनस है, बी के स्थान पर क्या है एक, तो बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, बी का वैल्यू आपका एक हो जाएगा। तो कंपेयर करके हम लोग ए और बी दोनों का वैल्यू निकाल लिए। अब ए माइनस बी का मान पूछा है तो तीन माइनस एक यानी क्या आंसर हो जाएगा, आंसर हमारा हो जाएगा दो। जब हम लोगों ने एल एच एस और आर एच एस को कंपेरिजन किया तो हमारा वैल्यू ए का तीन आया और बी का एक। हमसे पूछा है ए माइनस बी का मान, तो तीन माइनस एक यानी कितना होगा, दो होगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन में। देखिएगा यहाँ पे क्या है, a plus B root two, इसका किया है स्क्वायर। देखिएगा बहुत ही ध्यान से समझिएगा इस कॉन्सेप्ट को भी। ए प्लस क्या है, बी रूट दो है। अच्छा, अगर हम यहाँ से स्क्वायर हटाते हैं, बाईं ओर से स्क्वायर हटाते हैं तो फिर क्या होगा, दाईं ओर वाले का रूट हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे जो भी वैल्यू है उसका रूट। तो वैल्यू क्या है, उन्नीस प्लस छः के लिए क्या हम दो गुना तीन लिख सकते हैं? हाँ सर लिख सकते हैं। तो दो को बाहर रहने दीजिए, तीन को रूट के भीतर ले जाइए, तीन रूट के भीतर जाएगा तो नौ, पहले से दो है तो नौ दूना अट्ठारह। क्या इतना लिख सकते हैं? छः के लिए दो गुने तीन, तीन को रूट के भीतर ले जाएंगे नौ, नौ दूना अट्ठारह, यानी उन्नीस प्लस दो रूट अट्ठारह लिखा जा सकता है इसके बदले में। और बाईं ओर से स्क्वायर हटाए हैं तो दाईं ओर का क्या होगा, रूट होगा। यानी क्वेश्चन आपका वही हो गया जो पीछे वाला आप सोल्व किए हैं। अब आगे देखिए, इस तरफ वाले वैल्यू को तो वैसे ही रहने दीजिए, a plus B root two, ठीक है। बाकी देखिए, क्या आप इसका वर्गमूल निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। गुना करने पर अट्ठारह, जोड़ने पर उन्नीस, तो ऐसा संख्या क्या होगा, अट्ठारह और एक होगा, ठीक है। अट्ठारह और एक, तो बड़ी संख्या पहले छोटी संख्या बाद में, वर्गमूल निकाले हैं तो दोनों के ऊपर रूट होगा और बीच में यहाँ पे प्लस है तो प्लस रहने दीजिए। आगे चलिए, बाईं ओर वैल्यू है a plus B root two, उसी तरीके से 18 के लिए 9 गुना दो, 9 का वर्गमूल तीन, तो तीन रूट दो हो जाएगा रूट अट्ठारह का वैल्यू, प्लस रूट वन का मान क्या होगा, वन होगा। यहाँ से कंपेयर करिए और आप अपना आंसर निकालिए। देखिएगा यहाँ पे क्या है, रूट दो के स्थान पर रूट दो है, ठीक है। आप चाहे तो इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं। यहाँ जो वैल्यू है तीन रूट दो प्लस एक है, क्या इसको एक प्लस तीन रूट दो नहीं लिख सकते हैं? बिल्कुल लिखा जा सकता है। तो अब कंपेयर करिए, रूट दो के गुना में क्या है, बी है, यहाँ रूट दो के गुना में क्या है, तीन है, यानी कि बी का वैल्यू इस क्वेश्चन में क्या हो जाएगा आपका, बी का वैल्यू तीन हो जाएगा। उसी तरीके से देखिए, एक ए के स्थान पर क्या है यहाँ पे, ए के स्थान पर एक है, तो ए का मान क्या हो जाएगा, ए का मान एक हो जाएगा। और से देखिए, रूट दो वाला पार्ट पहले देखिए, रूट दो के गुना में तीन है, यहाँ रूट दो के गुना में बी है, यानी बी का वैल्यू क्या होगा, तीन होगा। कंपेयर करिए दोनों पार्ट को, तो बी का मान तीन हो जाएगा और ए के स्थान पर एक है तो ए का मान एक हो जाएगा। हमें इस क्वेश्चन में ए का मान बताना था तो आंसर क्या होगा, आंसर हो जाएगा, रुक जाइए, ए का मान बताना था ना, तो आंसर विकल्प डी हो जाएगा। अगर बी का मान पूछता तो आंसर हमारा क्या होता, तीन होता। तो यह था आज का आखिरी क्वेश्चन, आज के लिए इतना ही। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you, जय हिंद।